नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं The Lallantop और लल्लन टॉप की किताब वाला सीरीज़ आप इस वक्त देख रहे हैं। मेरा नाम मुबारक है। इस सीरीज़ में हम अच्छे अच्छे लेखकों से मिलते हैं और उनकी अच्छी अच्छी किताबों पर बातें करते हैं। इसी क्रम में हमारे साथ आज जो मेहमान हैं, ये महाराष्ट्र में हिस्टोरिकल फिक्शन का एक बहुत बड़ा नाम है, एवरेस्ट जितना ऊंचा नाम है, vishwas patil नाम है सर का। सर आपका स्वागत है।
नमस्कार।
सर ने बहुत अच्छी किताबें लिखी हैं, बहुत ज़्यादा बिकी है, बहुत ज़्यादा पसंद की गई है और बहुत सारे अवार्ड सर की झोली में भी आए हैं। सर पिछले लगभग तीस सालों से लिख रहे हैं और तीस सालों की इन जर्नी में उन्होंने जो कुछ भी साहित्य को दिया है उसने साहित्य को बहुत ज़्यादा रिच किया है।
हम्म।
Panipat इनकी बहुत मशहूर किताब है और हम इस वक्त जिस वजह से बात कर रहे हैं वो इसलिए क्योंकि Panipat का इंग्लिश ट्रांसलेशन आ रहा है। Marathi में सर ने लिखी थी अट्ठासी में, इकतीस साल पहले। अब उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन आ रहा है, हिंदी भी आ चुका है वाणी प्रकाशन से, इंग्लिश आ रहा है, एका वेस्टलैंड ने छापा है। आप ज़रूर पढ़िएगा, जिस भाषा में आपको सहज लगती है ये किताब उसमें पढ़िएगा। Marathi, हिंदी, इंग्लिश और भी भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है जो हम बातचीत के क्रम में आपको बताएंगे ही। तो सर शुरू करते हैं हम Panipat से ही।
या।
अट्ठासी में लिखी थी, क्या उम्र थी तब आपकी?
अ, मेरी 28 उम्र थी।
अट्ठाईस साल की उम्र में आपने इतना कलेवर में बड़ा विस्तृत और रिसर्च बेस्ड एक उपन्यास लिखा।
या।
तो जनरली जब कोई राइटिंग करियर शुरू करता है तो कोई छोटी-छोटी कहानियाँ लिखता है, कोई एक आध दो सौ पेजेस का उपन्यास लिख लेता है, कोई रोमांटिक कहानी लिख लेता है। आपने क्यों सोचा कि इतना बड़ा फैलावा मैं कर लूँ?
नहीं, उसके पहले कॉलेज में मैंने शॉर्ट स्टोरीज बहुत लिखी थी, नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि ये पहली उपन्यास, मेरा परिचय इस उपन्यास के कारण होना चाहिए।
अच्छा,
एंड, uh, मैंने छः साल इस पर रिसर्च किया। I started it, uh, जब मैं बाईस साल का था तब से स्टडी शुरू किया, और उसके बाद एक छः साल में हमेशा इधर आता था, करनाल, यूपी, शामली, बागपत, इसी एरिया में जहाँ ये जंग छेड़ा गया।
जहाँ Panipat का युद्ध लड़ा गया, तो आप फिर उस पर आपने रिसर्च की, फिर जब किताब आई तो इंस्टेंट हिट रही, फिर आपको तारीफ़ों के मतलब आपको वर्षा हो गया।
या या इंस्टेंट, बहुत इंस्टेंट हो रही। हाँ, तारीफ हो गई, तारीफ की यानी इतनी तारीफ, इतनी बेची चुकी कि एक किताब ऐसी पहली रीजनल लैंग्वेजेस में एक किताब होगी कि किताब आने के बाद एक बरस में इसके रॉयल्टी पर मैंने कोल्हापुर शहर में एक बंगला नया कंस्ट्रक्ट करवा दिया।
मतलब आप वो रेयर उदाहरण हैं जो भारत में लिखकर पैसे कमा रहा था।
या या
यानी कि हमारे यहाँ लेखकों की स्थिति अमूमन इतनी अच्छी नहीं होती कि लोग किताब लिख के, जेके रॉलिंग तो हमारे इंडिया को पता नहीं कभी कोई नसीब होगा या नहीं जो लिख के बिलियनियर हो जाए। बहरहाल ऐसे उदाहरण भी बहुत कम है जो लेखन के दम पर कुछ हासिल कर सके। तो ये जो Panipat लिखी आपने, कितनी रिसर्च थी, कितने वक्त की मेहनत थी इसके पीछे?
ये छः साल की मेहनत थी और Panipat पे जो मराठा आर्मी आई थी तो Panipat पर भेजे गए पत्र और Panipat से आए हुए पत्र छोटे मोटे करके ट्वेल्व थाउजेंड बारह हज़ार लेटर थे, वो सब मैंने पढ़े। बारह हज़ार letters, then account, historical accounts, then कुछ बखर यानी कि अगेन हिस्टोरिकल अकाउंट काशीराज जैसे, वो सब दस्तावेज मैंने पढ़े।
बारह हजार पत्र पढ़े आप। बखर यानी एक तरह की उस वक्त की डायरी टाइप को सिस्टम होता था।
डायरी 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 या ये अब a sort of eye witness account
बखर हमारे हिंदी पाठकों को नहीं समझ में आएगा। हाँ, आई विटनेस अकाउंट जो उस वक्त रियल टाइम में किसी ने लिखी हुई,
रियल टाइम में जो कुछ उधर दर्शक था या खुद जुटा हुआ था युद्ध में, और कुछ najeeb khan के बारे में कुछ नहीं मिल रहा था, तो इंडिया ऑफिस से लंदन से भी मैं हमने कागजात मंगवाए और बहुत भारी रिसर्च किया, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि ये साधारण कहानी नहीं है। साधारण कहानी हम लिखते हैं, पब्लिशिंग के लिए भेज देते हैं, इसका रामायण महाभारत जैसा इपिकल इसका नेचर है। हाँ, इसकी ताकत बहुत बड़ी है, इसके कैरेक्टर पहाड़ जैसे है। तो सोच समझ के पूरा स्टडी करके एंड पूरा इस पर सोच समझ से करना चाहिए। इस वास्ते मैं छः साल काम करता रहा और उसका फल भी मिला।
उसका फल मिला। तो जब इतनी एक्सटेंसिव रिसर्च हो रही थी आपकी, तो आपको हेल्प भी मिली होगी कुछ लोगों की, या अपने ही दम पर आपने सब कुछ पेला?
या। नहीं नहीं, वहाँ के जब महाराष्ट्र में जो जाने माने हिस्टोरियन थे उनसे मैं सलाह मशवरा किया, उन, उन उनको कई बार जाके मिला, कई हिस्ट्री के प्रोफेसर लोगों से किया, बातें की। देन मैं Panipat पे खुद एक चार पाँच महीना मैं मैंने स्टे किया Panipat में, और वो जहाँ जहाँ ये जंग छेड़ा गया था उस देहातों को भी मैंने विजिट की।
तो जब फिर किताब छप गई, उसको ग्रैंड रिसेप्शन मिला, अब लोगों ने बहुत तारीफ की। कितने एडिशन निकले इसके अब तक?
इसके Marathi में 42 एडिशंस निकले
42 बार ये किताब छपी है,
और कम से कम दो लक्ष से लाख से ज़्यादा प्रतियां बिक चुकी है Marathi में।
दो लाख से ज़्यादा प्रतियां बिक चुकी है और
आ, हिंदी में दस एडिशन निकली है।
हिंदी में भी दस एडिशन निकले हैं,
और हिंदी की एक बात बेहतरीन ऐसी है कि 88 में Marathi में किताब आ गई और 91 में भारतीय ज्ञानपीठ जैसे चोटी के पब्लिशिंग हाउस इंस्टीट्यूशन ने इसको हिंदी में लाया।
हिंदी में ट्रांसलेशन।
और तब पी वी नरसिम्हा राव जो बाद में प्राइम मिनिस्टर बने वो he was a president of Bharatiya Jnanpith.
जी जी जी। अच्छा
हाँ और वो बड़े भाषाकार थे और वो Marathi भी बहुत जानते थे।
जी, वो तो बिल्कुल था। हाँ,
तो उन्होंने Marathi में किताब पढ़ी और तुरंत हिंदी वालों को बोला कि ये अच्छी किताब है, इसमें हिंदी में लॉन्च किया जाए।
क्या जी, और कितनी भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है?
और इसका पंजाबी भी, पंजाबी में हुआ है, कन्नड़ा में हुआ है, गुजराती में हुआ है।
अच्छा, तो मतलब काफ़ी भाषाओं में हुआ है। इंग्लिश में ये पहला है, तो पहला एडिशन है और इसके भी दस बीस पचास एडिशन हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है।
इंग्लिश में पहली बार आएगा ये।
ठीक है, तो किताब पर थोड़ा बात करते हैं। Panipat का युद्ध मराठों के लिए तो एक जैसे मान लीजिए एक सॉफ्ट कॉर्नर है उसके प्रति, या एक ऐसा जख्म है जो उनको इतनी सदियों बाद भी सालता रहता है। उस युद्ध का वहाँ का वो वर्णन महाराष्ट्र के घर घर में बसाए कहावतों के रूप में, तो इसमें कैरेक्टर जैसे आपने कहा कि पहाड़ जैसे कैरेक्टर है, एक तरफ sadashiv rao bhau है।
नहीं, इसमें क्या है कि जब मैंने काम शुरू किया था Panipat पर तो बहुत मुझे अपोजिशन हुआ।
अच्छा,
अपोजिशन इस बात का कि Panipat यानी कि सैड स्टोरी, मराठा कैप्टन्स उधर गए, हार गए, वो हमारी कुछ गर्व की बात नहीं है, ये डिफीट की बात क्यों, पराजय की बात क्यों कर रहे हो, ऐसे मुझे छेड़ा गया था।
पराजय की बात क्यों क्यों करनी है? हाँ
और जब मैं Panipat देखने गया था तब एक रामलाल जी का खेत था और रामलाल जी का गन्नों का खेत था, गन्नों को खेत में वो काला आम के पास वो, वो उनकी समाधि थी। तो बहुत शुरू में अपोजिशन हुआ, लेकिन मुझे मालूम था इस कहानी का हार्ट क्या है। और मैंने दोस्तों उनसे बेट लगवाई थी कि ये Panipat नहीं, एक दिन ये पुण्यपथ है, पुण्यपथ तक मैं, मैं ये कहानी लेके जाऊंगा।
जी, अरे जी।
और आज मुझे बहुत संतोष होता है कि 14 जनवरी को Panipat के याद में आज रोड मराठा और बाकी भी सारे लोग लाख डेढ़ लाख के जनसंख्या में वहाँ इकट्ठा होते हैं और हमारे शहीदों की याद करते हैं।
तो हमने Panipat के किरदारों की बात की, किरदार सच में उसमें बहुत स्ट्रांग है। sadashiv rao bhau है, विश्वास राव है। एक कैरेक्टर जो मेरा फेवरेट था dattaji shinde, और उनका वो डायलॉग बचेंगे तो और भी लड़ेंगे, वो प्रसंग थोड़ा सा बता दीजिए।
dattaji shinde बचेंगे तो और भी लड़ेंगे बस।
जब वो najeeb khan उनको मारने आते हैं और उनसे कहते हैं कि क्यों पाटिल और लड़ोगे?
या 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 ये ये आज का जो बादली स्टेशन है, वो बादली स्टेशन के बगल में ही जमुना के किनारे वो प्रसंग हुआ था जब dattaji shinde घायल थे, उनके पूरे बदन से खून आ रहा था और तब najeeb khan के साथ कुतुब शाह आया और कुतुब शाह ने देखा कि he is bathing in blood, वो नहा रहे खून में, और तब वो उनको भाला लगाते हैं और पूछते हैं क्यों दत्ता पटेल लड़ोगे?
जी
तो वो उठने की कोशिश करते हैं, आधा उठते हैं और उनके आंखों में भी खून टपकता है और वो बोलते हैं हाँ हाँ क्यों नहीं, बचेंगे तो और भी लड़ेंगे, जरूर लड़ेंगे।
तो इस तरह के ये वाक्यांश जो है वो महाराष्ट्र में घर घर चलते हैं। मैं क्योंकि वहाँ रह चुका हूँ तो फैमिलियर हूँ, तो इस वजह से मुझे पता था। sadashiv rao bhau को इधर ख़ास तौर से हिंदी बेल्ट में panipat के लिए ज़िम्मेदार माना जाता है, जो मराठों की हार हुई। तो आपको क्या लगता है, क्योंकि आपने वो पूरा इतना कुछ पढ़ा है, लिखा है?
नहीं, जब मैंने उपन्यास का लेख लेखन शुरू किया था तब शुरू में मेरे नज़र में sadashiv rao bhau नायक नहीं थे, खलनायक थे।
अच्छा।
मैं भी उनको खिल खलनायक ठहरा के पूरी जिम्मेदारी उनके सर पे देने वाला था।
जी।
लेकिन जैसे मैंने पूरे कागजात पढ़े और यहाँ का हाल देखा, यहाँ की टोपोग्राफी देखी और भाऊ ने ये जंग जीतने के लिए जो जो प्रयास किए थे वो देखने के बाद मेरा मत परिवर्तन हो गया, मन परिवर्तन हो गया।
अच्छा।
And finally I came to the conclusion कि नहीं भाई, ये नायक है, ये खलनायक नहीं, ये रियल नायक है। एक बात मैं बताता हूँ कि 14 जनवरी को जब भूखे भूखे प्यासे मराठास तड़प रहे थे panipat पे और इट वाज डिसाइडेड, ये निश्चित किया गया था कि भाऊ के मदद के लिए पेशवा आएंगे पुणे से और पेशवा नाना साहब दशहरे को चालीस हजार की फौज लेके दिल्ली की तरफ, panipat की तरफ निकले। लेकिन वो कहाँ गए? वो वहां से पुणे से निकल के पैठण गए एक क्षेत्र, और ये उसी तीर्थ क्षेत्र में इन पेशवा ने अपनी जिम्मेदारी का कोई उनको तकलीफ नहीं रहा।
जी।
He didn't bother and he got married with a nine year old girl. खुद का शादी रचाया और वो जश्न मनाने के लिए अपने दो दोस्तों का भी ब्याह कर कर डाला। ये कौन से तारीख को हो गया? ये 28 दिसंबर को हो गया और panipat की लड़ाई 14 जनवरी को हो गई। यानी कि जो किंग है, जो बादशाह है, जो जिम्मेदार है, वो खुशियां मना रहा था, जश्न मना रहा था और ये बेचारे भूखे प्यासे मर रहे थे।
सेनापति सेनापति वहाँ लड़ रहा था।
अच्छा, फिर भी भाऊ साहब ने जो आला सिंह जाट।
जो पंजाब के थे, पटियाला के थे, उनसे मदद मांगी थी और उनसे भाऊ साहब को मदद मिल रही थी। तो उन्होंने प्रयास किया, जंग जीतने का बहुत कड़वा प्रयास किया। तो इनकी character it was totally different जो अभी तक बताया गया उससे मैंने जो संशोधन किया उस संशोधन में ये भाऊ का चित्र कुछ अलग ही मिला।
आपके रिसर्च में ये सामने आया कि sadashiv rao bhau ने कोशिश तो की थी पर उन्होंने पेशवाओं का एक तो उनको साथ नहीं मिला, जब ज़रूरत थी तो पेशवा कहीं और थे,
नहीं, और खाली पेशवा का भी साथ नहीं मिला, अगल बगल के जो हिंदू राजा थे, मेवाड़, मारवाड़, इवन भरतपुर से भी सब हिंदू हिंदू राजाओं ने भी साथ नहीं दी।
साथ नहीं और क्या
क्योंकि क्योंकि साथ नहीं दी, क्योंकि उनको मालूम था ahmed shah abdali अफगानिस्तान से आया है, ये जंग होने के बाद वो अफगानिस्तान जाएगा।
जी
लेकिन अगर भाऊ की विजय हो गई और अफगानी वो abdali की हार हो गई तो भाऊ यहाँ बैठेगा, दिल्ली का बादशाह बनेगा या पटियाला का बादशाह बनेगा।
दिल्ली का
तो इस वास्ते बाकी के हिंदू इन मराठों को नहीं चाहते थे। इस वास्ते ना मराठों की मदद मिली, ना घर की ना मदद मिली, ना बाहर की मदद मिली।
और क्या युद्ध के दौरान अपने परिवार को साथ रखने का भी मराठी फौज को नुकसान हुआ?
हाँ, वो, वो एक बहुत बड़ा बड़ी वजह है। क्या है कि जब बड़े बाजीराव थे, बाजीराव नॉर्थ में आने के बाद उनका जो, उनका जो प्रेम, बहुत चर्चित प्रेम प्रकरण हुआ मस्तानी के साथ, तो बाजीराव की माँ को ऐसा लगता था कि हमारे जब क्या होता है, दशहरे को सेना बाहर निकलती थी और बारिश के शुरू में वापस आती थी। तो आठ महीना अगर आदमी मर्द घर से बाहर रहेगा तो किसी न किसी औरत के प्यार में फंस जाएगा।
ये डर
तो ये डर से तुम बाहर कुछ लफड़ा करने से घर की ही औरतें लेके चलो, पारिवारिक लेके चलो।
परिवार ही
फिर इसका क्या हो गया कि तो फिर कई लोगों की घर की, कई लोगों की बाहर की, यानी कि जब छत्रपति शिवराय थे,
और फिर महिलाओं के साथ उनके नौकर चाकर जो पर्सनल
नौकर चाकर, ये उसको बाजार बुनगे कहते हैं मराठी में, बाजार बुनगे कहते, वो एक चालीस हजार की फौज थी और उसमें बहुत तीर्थयात्री थे।
जी
उस जमाने में तीर्थ यात्रा में जाने में दिक्कत थी क्योंकि बीच में डकैत थे वगैरह वगैरह, हाँ, चोरी चकारी के कारण।
डकैती चोरी चकारी हो जाती थी,
तो कुछ तीर्थयात्री थे, कुछ बच्चे थे, कुछ औरतें थी, और धर्म का पगड़ा, धर्म का प्रभाव जनमानस पे इतना बड़ा था कि भाऊ कुड नॉट अपोज रिलीजन, और पेशवा को भी धर्म के सामने हार मानी पड़ी,
हार माननी पड़ी। तो इस वजह से वो चालीस हज़ार का जो एक्स्ट्रा बैगेज सेना के साथ था, अंत में उसे संभालना बड़ा मुश्किल पड़ गया।
मुश्किल हो गया।
रसद के फ्रंट पे भी दिक्कतें आई कि खाना सबको खिलाना दिक्कत हो गई, फिर उत्तर भारत का मौसम और बरसाती नदियों ने भी दिक्कतें पैदा की। तो इन सब वजहों से panipat की जो तीसरी लड़ाई थी वो मराठे हार गए और फिर कहावतें पैदा हुई कि विश्वास तर गेला पानीपतच्या युद्धात।
या या।
क्या मतलब है इसका बताइए?
इसका मतलब कि Vishwas Peshwa died in the battle of Panipat.
हाँ।
लेकिन मेरे उपन्यास के बाद लोग कहने लगे कि yes, one Vishwas lost in Panipat, another Vishwas win the Panipat battle.
Good. Panipat film पर बात करते हैं क्योंकि छः दिसंबर को Panipat फिल्म आ रही है। आशुतोष गोवारीकर के बड़े आशुतोष गोवारीकर उसको डायरेक्ट कर रहे हैं। आपसे कंसल्ट किया उन्होंने कि आशुतोष महाराष्ट्र से हैं, उन्होंने पढ़ा होगा आपकी किताब महाराष्ट्र में है, कभी अप्रोच की कुछ?
नहीं, उनका जो प्रोड्यूसर है, ऑफिशियल प्रोड्यूसर रोहित शेलटकर, उन्होंने एक जो स्क्रिप्ट राइटर है हमारे महाराष्ट्र के बड़े संजय कृष्णा जी पाटिल, जिनको जोगवा के लिए नेशनल अवार्ड मिली वगैरह, वो संजय पाटिल से उन्होंने कांटेक्ट किया था रोहित शेलटकर ने।
जी। जी। अच्छा, ओके।
Then Sanjay Patil took my approval, I consented it, मैंने परवानगी दे दी। और संजय पाटिल ने एक स्क्रिप्ट लिखी थी जिसका रीडिंग शेलटकर के ऑफिस में भी हो गया।
हम्म। अच्छा।
तब Ashutosh Gowariker was not on board also.
Okay.
तब संजय पाटिल ने ही आशुतोष का नाम सजेस्ट किया था, लेकिन आशुतोष उन्हें के आने के बाद ही rejected Sanjay Patil and everything. मैं मुझे इसमें कुछ जाना नहीं है या, लेकिन दे अप्रोच्ड मी।
हम्म।
लेकिन ये क्या है कि जानी मानी कहानी है, ये पब्लिक डोमेन की कहानी है, तो मैं कुछ ऑब्जेक्शन नहीं लेना चाहता था। लेकिन जब मैंने इस फिल्म का ट्रेलर देखा तो ट्रेलर देखने के बाद मैं I come to the conclusion कि इस कहानी का soul and body everything is my उपन्यास, मेरे किताब से Panipat से है।
इस किताब से है, Panipat से। जी।
इस वास्ते मैंने I have gone in Bombay High Court.
कोई लॉ सूट चल रहा है?
हाँ, लॉ सूट चल रहा है कॉम्पेंसेशन का, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर चल रहा है।
जी। अच्छा।
तो एक तारीख हो गई, अभी सेकंड हियरिंग थर्ड दिसंबर को है।
अच्छा, तो थर्ड दिसंबर को कोर्ट में एक हियरिंग है, उसके बाद पता चलेगा। तो आपकी क्या डिमांड है आशुतोष गोवारीकर?
मेरी डिमांड एक है कि I want to go through the script and I want to watch the movie. मुझे पूरा विश्वास है कि ये उन्होंने major portion they have stolen from my उपन्यास, हाँ, मेरे कहानी से चुराया है, ऐसा मेरा एलिगेशन है।
अच्छा।
अगर मैं ब, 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 साबित नहीं कर पाऊंगा तो मैं पब्लिकली अपोलॉजी भी मांगूंगा, लेकिन at least they should show me manuscript.
अच्छा,
वो नहीं, वो टाल रहे हैं, नहीं टाल रहे हैं, मुझे मैं दोनों दोनों देखना चाहता हूँ।
आपको स्क्रिप्ट दिखाए या मूवी दिखाए? अच्छा, आप दोनों देखना चाहते हैं, वो टाल रहे हैं।
वो टाल रहे हैं, आगे की डेट्स मांग रहे हैं,
अच्छा, तो तीन तारीख को कोर्ट में पता चल जाएगा कि क्या होगा नहीं।
कोर्ट में पता चलेगा। या या
अच्छा, जो फिल्में बन रही हैं हिस्ट्री बेस्ड, आपको क्या लगता है सिनेमा हिस्ट्री के साथ अपने ढंग से छेड़छाड़ कर रहा है?
नहीं, मुझे दी ये प्रोड्यूसर लोगों ने भूलना नहीं चाहिए कि हमारा एक बाप जिसका नाम था के आसिफ, जिन्होंने मुगल आजम निर्माण किया, लेकिन मुगल आजम के कैरेक्टर दिखाते वक्त उन्होंने कभी भी बड़े बड़े कैरेक्टर के साथ छेड़छाड़ नहीं किया।
हम्म। नहीं।
वहाँ सलीम कभी भी अनारकली के साथ नाचेगा नहीं है।
नहीं।
जब शूटिंग शुरू था और दिलीप साहब एक फुट आगे गए थे, एक फीट आगे गए थे, तब के आसिफ ने बताया नहीं आप शहजादे हो, वो लड़की आपकी तरफ आनी चाहिए, आप आप उसकी तरफ नहीं जा सकते।
हम्म आप उसकी तरफ़ नहीं जाए। इतनी डिटेलिंग पे ध्यान थी।
इतने डिटेलिंग के तो आजकल जो फिल्में बने बन रही है हिस्टोरिकल सब्जेक्ट पे, मुझे ऐसा लग रहा है कि they are killing a sort of history.
जी। अच्छा।
क्योंकि बाजीराव पेशवा नाच रहा है, अरे बाजीराव पेशवा नाचने वाला नहीं था, नचाने वाला था। उन्होंने दूसरों को नचा नचवाया, खूब कभी नहीं नाचे। और फिर भी गलती ये है कि बाजीराव वाज गणेश भक्त, उनके महल का नाम गणेश था, वो खंडोबा देव का गाना गा के कभी नाचेगा नहीं। अभी क्या हो गया है कि बाजीराव के साथ मस्तानी के साथ उसकी फर्स्ट वाइफ भी नाच रही है, इधर सदाशिव भाऊ की पार्वती भी नाच रही है।
जी।
ये खिलवाड़ है।
पिंगा सॉन्ग।
हाँ, पिंगा पिंगा सॉन्ग, और अभी Panipat में भी पार्वती बाई भी नाच रही है।
जी जी हाँ उसमें भी नाच रही है।
ये ऐसा कभी नाच नहीं सकती है औरतें, राज परिवार की औरतें ड्यूरिंग those days वो बाहर नहीं आ सकती, तो नाचने का सवाल नहीं है।
तो आपको लगता है कि ये हिस्टोरिकल फैक्ट्स के साथ जो ये इस लेवल की छेड़छाड़ हो रही है, ये तो चलो ये अभी ये ट्रेंड अभी अभी चल पड़ा है तो हम दोनों चीज़ें परख पा रहे हैं, पर 100-200 साल बाद क्या ये फिल्में ही ऐतिहासिक दस्तावेज बन जाने का खतरा है?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं है। आपको लगता है कि जो रिटर्न टेक्स्ट है वो अपना मुकाम बनाए रखेगा,
और कोई एक दस साल के बाद अच्छा प्रोड्यूसर आएगा, डायरेक्टर आएगा, वो सही ढंग से दिखाएगा।
सही ढंग से दिखाएगा? तो आपको ये भरोसा है कि ये एक फेज़ है, गुजर जाएगा।
हाँ हाँ, भरोसा है, भरोसा है। हाँ, एक फेज है, गुजर जाए।
जैसे तानाजी आई है तो उसकी टैग लाइन है कि मुगलों पर पहली सर्जिकल स्ट्राइक जैसा, क्योंकि सर्जिकल स्ट्राइक कीवर्ड है तो उन्होंने उसको इस्तेमाल कर लिया। तो आपको लगता है कि हाँ ये बेचने के लिए ये सब चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, फिल्म बेचने के लिए?
हाँ, वो ऐसे तो हो, थोड़ा हो रहा है बेचने के लिए, लेकिन रियल हिस्ट्री अगर जो वो दिखाएंगे ना तो प्रेक्षक ऐसे नदी की तरफ, थिएटर की तरफ आ जाएगा।
क्योंकि कॉस्ट्यूम को लेके भी कई बार ऐसी आपत्ति आती है कि जो सिनेमा पे दिख रहा है महंगे महंगे वस्त्र, वो एक्चुअली उस कालखंड के नहीं होते, उस मौसम के हिसाब से ठीक नहीं होते।
साहब मैं बता रहा हूँ, हमारे एक बहुत बुजुर्ग थे भालजी पेंढारकर, इतने बड़े आइकॉन, उन्होंने मराठा के या हिस्टोरिकल कॉस्ट्यूम क्या कैसे होने चाहिए इसका भी बहुत बड़ा अच्छा लेसन दिया है।
जी।
लेकिन आज हम मराठी सीरियल में और मराठी फिल्म में दे, हम देखते हैं कि औरतों की साड़ियाँ पागोटा बना के वो पहनते हैं मराठे, ये कभी नहीं था हिस्ट्री में ऐसा। हम खून भरे वस्त्र, दुश्मन से खून भरे वस्त्र सर पे लपेटते थे, औरतों की साड़ियाँ नहीं, लेकिन ये दिखा रहे हैं साड़ियाँ, क्या करें।
आपकी और किताबों पर बात करते हैं। आपने एक और बहुत सुंदर किताब लिखी है, Mahanayak, सुभाष चंद्र बोस पर है। हमारे पास यहाँ रखी भी है, मैं आपको दिखा दूँ। ये इसका हिंदी ट्रांसलेशन, इंग्लिश ट्रांसलेशन है। ये भी एका वेस्ट एंड ने ही छापा है और ये मैंने हिंदी और Marathi दोनों में पढ़ी है। ये भी बहुत अच्छी किताब है, आप ज़रूर पढ़िएगा। सुभाष पर जब आपने रिसर्च की होगी सुभाष बाबू पर, तो एक चीज़ मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आजकल करंट सिनारियो में एक नैरेटिव खड़ा किया जाता है कि गांधी नेहरू वर्सेस सुभाष। तो जब आप किताब लिख रहे थे उस दौरान क्या आपको ऐसी चीज़ें आई कि देखिए कॉन्फ्लिक्ट सब में थे उस दौरान जितने भी थे, पर उन सबका मैं समझता हूँ कि अल्टीमेट गोल एक ही था, पर आज उसको अलग अलग क्योंकि पार्टियों ने नेता लोग बांट लिए, लीडर लोग बांट लिए हैं अपने, आप कैसे देखते हैं इन सब चीज़ों को?
नहीं, अगेन मैं एक एपिकल स्टोरी करके ही इन रिलेशन में देख रहा हूँ, क्योंकि नेहरू वर्सेस सुभाष ऐसा दुश्मन की तरह नहीं आप दिखा सकते। We should understand their inner relations, उनके भीतर संबंध कैसे थे। सुभाष को नेहरू जी छोटा भाई मानते थे और जब भी जब भी कलकत्ता नेहरू जी जाते थे तब वन वुडबर्न पार्क, जो नेताजी का घर था, नेताजी के भाई का घर, उनके घर में ही नेहरू रहते थे। और नेहरू और सुभाष में गहरी दोस्ती थी। Even Gandhi ji was also having very good relations. एक मैं आपको बता दूं कि नेहरू जी का एक लेटर है, एक खत है, a bunch of old letters में वो छपवाया भी है। उसमें नेहरू जी लिखते हैं कि the relations of a triumvirate are taking shape of unavoidable Shakespearean tragedy. Shakespearean tragedy जैसी अनअवॉइडेबल होती है वैसे हमारे रिलेशन चल रहे हैं, उन्होंने लिखा है।
क्या बात।
तो ये भी एक महाभारत रामायण जैसी कहानी थी।
जी जी
ये दुश्मन नहीं थे, दोस्ती थी, फादर और सन के रिलेशन थे गांधी और सुभाष में, लेकिन तनाव भी उतना ही था, विचारधारा डिफरेंट थी।
जी, वो विचारधारा की थी बातें। गांधी अहिंसावादी थे, सुभाष जंग लड़के जीतना चाहते थे, अपने अपने रास्ते थे, गोल एक ही था। पर आजकल तो ये हुआ है कि अगर आपको सुभाष से प्रेम करना है तो गांधी को गाली देनी है, ज़रूरी हो गया है। ये नैरेटिव कैसे देखते हैं आप?
मैं ये मानता नहीं, मैं उनके आ, सब चरित्र मैं इतना डीप में उसका स्टडी किया है कि उनके हर दिन की कहानी क्या क्या थी इन तीनों की, ये भी मैं बता सकता हूँ कि उस दिन वो कहाँ थे, क्या कर रहे थे। I tell you one example. जब सुभाष जी को बैनिश किया, कांग्रेस से हटा दिया, इंडियन नेशनल कांग्रेस के दोबारा अध्यक्ष होने पर भी गांधी जी ने हटा दिया। गांधी जी मेड अनाउंसमेंट और उसी दिन नेहरू जी का सुभाष के घर में मुकाम था। और ये राइटर के भीतर पर मैं मैंने कैसे नैरेट किया कि दूसरे दिन Nehru was going to Allahabad, उनको हावड़ा ब्रिज पे छोड़ छुड़वाने के लिए Subhash was going to see him off, वो गाड़ी लेकर छोड़ने जा रहे थे, वो ऐसे घर से बाहर निकल रहे थे। इतने में सुभाष जी की एक नीस जिनका नाम गीता, वो भागते भागते आई। उसके हाथ में एक गुलाब की डंडी थी कि उसको मालूम था कि चाचा जी को फूल बहुत पसंद है। गीता के हाथ की वो फूल डंडी सुभाष ने ली, वो फूल काट दिया और वो फूल नेहरू जी के कोट पे लगाया। तब नेहरू जी ने देखा, वो चिल्लाए, वो, वो कांटा छुप गया ना। वो बोला अरे सुभाष देख देख तेरे उंगली से खून बह रहा है। तो सुभाष जी दो एक दो कदम पीछे हो गए, उन्होंने हैंकरचीफ लिया, ही डैब्ड, वो पोछा और बोले कि जाने दो बड़े भैया, विधाता ने फूल दिए आपके लिए और कांटे रखे मेरे लिए। मुझे लगता है ये ऐसे एक अलग नजर नजर नजरिया से राइटर ने देखना चाहिए।
तो इस तरह के रिश्ते थे। जी जी।
ये दुश्मनी नहीं बढ़ाना, वो दोस्ती बनानी चाहिए।
जी जी जी। आपकी एक और किताब का मैं जिक्र करना चाहूँगा, झाड़ा जड़ती का, मेरी फेवरेट किताब है। एक डैम की वजह से विस्थापित हुए लोगों की कहानी है। तो क्या आपने कोई रियल लाइफ में ऐसा कुछ देखा था? कैसे आई ये कहानी आपके दिमाग में?
मैं तब आईएएस में, मैं पूना में डिस्ट्रिक्ट रिसेटलमेंट ऑफिसर था और तब 20 डैम का काम शुरू था, जिसमें 10 मेजर डैम थे, कुछ पूरे हुए थे, कुछ का किसी का काम अभी अभी शुरू हो गया था।
जी। अच्छा। जी। हम्म।
तो ये बांध पीड़ित लोग बहुत बड़े मात्रा में हमेशा मुझे मिलते रहते थे। एंड मैं गवर्नमेंट ऑफिसर था, फिर भी I was joining with them.
यानी सिक्के के दूसरी तरफ थे आप।
उनके बस्ती में मैं जाता था, उनके साथ खेतों में घूमता था, उनके साथ जंगल में घूमता था और उनकी कहानी जो बांध पीड़ितों का जो हाल देखा कि कैसे उनको कॉम्पेंसेशन नहीं मिल रहा है, कैसे रियली there are उनका संसार ये बांध में डूब रहा है, ये डूब मैंने खुद आंखों से देखी और वही कहानियाँ मैंने ये उपन्यास झाड़ा जड़ती में लिखी।
और क्या लिखी?
हाँ, वो भी डर्ज फॉर डैम्ड करके अंग्रेजी में आया है।
वो भी इंग्लिश ट्रांसलेशन और हिंदी में भी है, आप किसी भी भाषा में पढ़िएगा, नाम लिख लीजिए, झाड़ा जड़ती, बहुत सुंदर किताब है। Marathi साहित्य इतना रिच है, इतनी वैरायटी है उसमें, अलग अलग जॉनर में इतना लिखा जाता है। अगर हम हॉरर वाला देखें तो वहाँ रत्नाकर मतकरी से लेकर नारायण धारप तक बहुत लिखा गया। हिस्टोरिकल में आप है, शिवाजी सावंत, रंजीत देसाई, इवन नागनाथ इनामदार।
बहुत कायदे का बहुत अच्छा काम हुआ है वहाँ लेखन में। क्या ये वजह है कि वहाँ पाठकों की पढ़ने की लालसा ज़्यादा है, वो उनका रिस्पॉन्स अच्छा रहता है किताबों के प्रति, इस वजह से वहाँ इतने अच्छे लेखक पनप पाए? पूरे भारत के परिप्रेक्ष्य में मैं समझता हूँ कि मराठ, Marathi में और बंगाली में लिटरेचर रिच है।
इवन केरला में भी।
हाँ, वहाँ पर भी, पर क्योंकि वो छोटा प्रदेश है तो वहाँ की संख्या कम है, पर ये बड़े प्रदेश है और यहाँ से बहुत कुछ काम की चीज़ें आती रहती हैं, आती रही हैं, आती रहेंगी।
केरला
आपको क्या लगता है कि इसमें पाठकों का भी बहुत रोल है?
पाठकों का रोल है, वैसे राइटरों का भी है।
जी।
अभी नहीं, लेकिन इसके पहले जनरेशन में बहुत बड़े बड़े राइटर थे, जैसे हना आप्टे, then आचार्य अत्रे, हरिनारायण आप्टे, आचार्य अत्रे, वसंत कानेटकर, कुसुमाग्रज, बहुत बड़े बड़े राइटर हो गए हैं।
हरिनारायण आप्टे, बहुत
और उन्होंने ज़िंदगी भर वो लिखते रहे and they created their own readership all through. और क्या होता है कि एक शब्द की एक लस्ट होती है, अभी भी दो वो लस्ट पकड़ लेती है पाठकों को।
अच्छा, तो आपका एक केस हमें पता है कि आप लेखन के दम पर आपने समृद्धि हासिल की, पर क्या आपको लगता है ओवरऑल इंडिया में सिर्फ एक बंदा लिखता रहे और उससे एक सम्मानजनक ज़िंदगी जिए, ऐसा मुमकिन है?
हाँ, मुमकिन है, थोड़ा वेट करना पड़ेगा, लेकिन
वेट करना पड़ेगा और फिर उतना क्वालिटी मटेरियल भी।
आप क्वालिटी मटेरियल भी देना चाहिए। क्या होता है कि राइटरों के बारे में एक खुद का जो एक्सपीरियंस होता है, जो दुनिया से हटके होता है, वो बताते हैं तो एक ही किताब में ख़त्म हो जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। You should understand others life also. एक बोलते कि एक जख्म होती है, किसी की एक जख्म होती है, खुद की जख्म और किसी की, वो ढूंढना चाहिए।
जी।
वो समाज में खाली एक रूम में बैठ के you can't write, you should be a pilgrim. ये आप जीवन के एक यात्री रहने चाहिए। ये प्रेमचंद जी या शरद चंद्र जी की कहानियाँ आज भी क्यों चलती है कि वो जनसागर में जुटे हुए राइटर थे, वो एक जीवन के यात्री थे।
जी। जी। ऐतिहासिक लेखन में ख़ास तौर से क्योंकि जब मेहनत बहुत लगती है, क्योंकि जब आप कोई रोमांटिक नॉवेल लिख रहे हो तो कहानी आपने अपने दिमाग में बनानी होती है। जब ऐतिहासिक लिखना होता है तो आपको कई सारी लाइब्रेरीज़ की धूल झाड़नी होती है, कई सारी जगहों पर जाकर वहाँ पे देखना होता है कि जहाँ जहाँ चीज़ें घटित हुई, कई सारे लोगों से मेल मुलाकात रखनी होती है, रेफरेंसेस उठाने पड़ते हैं, पिछली किताबें उठा के देखनी होती है। तो ये बहुत सारी जो मेहनत होती है, ये आपको नहीं लगता कि आपकी लेखन की स्पीड कम कर देती होगी?
नहीं, स्पीड कम नहीं कर देती, लेकिन मैंने नहीं, लेकिन मैंने संकल्प किया है कि इसके आगे मैं कुछ ऐतिहासिक नहीं लिखूंगा, हिस्टोरिकल नहीं लिखूंगा, क्योंकि ये खाली एक पार्ट ऑफ हिस्ट्री है ये कह के कोई भी उसका पिता बन जाता है और राइटर को उसका जो खुद का सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है।
किताब जो आप प्रोडक्ट जी। नहीं लिखेंगे। जी। वो नहीं मिलता क्योंकि इतनी मेहनत है।
तो मैं नई कहानियां लेके आऊँगा, वो हिस्टोरिकल से भी बेहतर होगी।
जी। अच्छा। इंटरनेट के दौर में इसमें कुछ फ़ायदा होता है रिसर्च के लिए?
इंटरनेट के दौर में यह फायदा होता है, कौन सा किताब दुनिया के कौन से लाइब्रेरी में है ये मालूम पड़ता है, लेकिन there is a danger point also.
जी।
कभी कभी जानकारी अगर अच्छी सही नहीं है तो you can't follow that, तो टैली करना पड़ता है कि वो research really good research है या नहीं है, अच्छे काउंटर चेकिंग करना पड़ता
exact हाँ। cross check क्रॉस चेक करना पड़ता है। मैं अभी ये सवाल पूछने ही वाला था क्योंकि इंटरनेट ने चीज़ें सुलभ तो कर दी हैं, साथ ही खतरा भी बढ़ा दिया है कि कई सारी फेक चीज़ें भी आपको आ जाती है।
है। फेक चीज़ें बहुत आती है, फेक चीज़ें
तो आप कैसे फिल्टर करते हैं कि ये सही है, ये ले सकते हैं, ये इसको छोड़ देना है टाइप?
नहीं, जो स्टडी है उस स्टडी में मास्टर्स कौन कौन है ये ढूंढना पड़ता है और वो कोलेट करना पड़ता है, एग्जामिन करना पड़ता है, तो फिर रिसर्च के रिसर्च ही करना पड़ता है, क्योंकि जो इंटरनेट पे बातें बताते हैं ना, बनी बनाई बातें बनाते हैं और डेप्थ में नहीं बताते।
जी।
एक एज अ फसाड ओवरऑल इंट्रोडक्शन के लिए इंटरनेट ठीक है, लेकिन डेप्थ में जाने के लिए आपको किताबों के तरफ ही जाना पड़ेगा, लाइब्रेरी और रिसर्च में ही उतरना पड़ेगा।
जी। जी। ट्रांसलेशन पर बात करते हैं। आपकी किताबों पर इतनी भाषाओं का इतनी भाषाओं में अनुवाद हुआ आपकी किताबों का। आ, क्या आपको कहीं ये लगता है कि जब भा, एक भाषा से दूसरे भाषा में कहानी जाती है तो उसमें कहीं ना कहीं वो मेन आत्मा को धक्का लगने का अंदेशा रहता है थोड़ा बहुत डायलॉग्स में, नैरेटिव में?
नहीं, मुझे तो नहीं, मुझे तो नहीं लगता है, क्योंकि अगर
आ, एक उदाहरण देता हूँ मैं आपको। सैराट मूवी आई थी, उसमें आ, पता नहीं आप फिल्में कितनी फॉलो करते हैं, उसमें हीरोइन एक चीज़ बोलती है कि होल वावर इज़ आवर. अब इसको आप ट्रांसलेट नहीं कर सकते, आप अपने किसी हिंदी दोस्त को नहीं समझा सकते कि वो कह क्या रही है। आप उसको उसकी बात का मतलब बता देंगे पर वो फीलिंग नहीं आएगी।
नहीं, फीलिंग है ना, जहाँ और जिस कोने में आप देखोगे पूरा खेत हमारा ही है, उसका मतलब है।
जी। हाँ, ये आपने बता दिया, पर वो जो एरोगेंस है वो मिस हो गया उस पूरे नरेशन में।
हाँ।
तो आपको लगता है कि जब आपकी किताब हिंदी में आई तो जो मराठी की टिपिकल संवाद है वो जब हिंदी में ट्रांसलेट होते हैं तो कहीं ना कहीं वो थोड़े डाउन हो जाते हैं, वो वो इंटेंसिटी में।
नहीं, मुझे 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 नहीं लगता ऐसा कि नहीं नहीं, मैंने देखा है, उस उसकी एक वजह है कि ट्रांसलेटर ने एक टेलर मेड काम नहीं स्वीकारना चाहिए।
आपने कभी अपने ट्रांसलेशंस पढ़े हैं? जी। जी।
Translator also should be emotional like a original writer.
ये Exactly.
उन्होंने खाली वो किताब नहीं, वो किताब के अगल बगल का, उस सब्जेक्ट का और भी कुछ पढ़ना चाहिए, and he should become one with that subject. अगर वो मन से तन से एक हो गया तो अच्छा ट्रांसलेशन आता है।
बिल्कुल यही कि आप बस शब्दों को नहीं भाषा चेंज कर रहे हो, आपको भाव पकड़ना है उसका।
हमारे रामजी तिवारी है बॉम्बे के, वो बॉम्बे विश्वविद्यालय ट्रांसलेशन किया, ये मेरे सब किताबों का उन्होंने किया है, वो पूरा भाव लेके आते हैं क्योंकि ही इन्वॉल्व विद that.
जी। जिन्होंने ट्रांसलेशन किया था। जी जी। हाँ, मैंने आपके ट्रांसलेशन पढ़े हैं, आपके ट्रांसलेशन उतने है ग्रिटी, उतना आपको संभाले रखते हैं, पकड़ के रखते हैं, पर इन जनरल मैं ट्रांसलेशन के धंधे की अगर बात करूं।
नहीं नहीं, ट्रांसलेशन की, ट्रांसलेशन करना और वस्त्र की सिलाई करना, ये दोनों एक लेवल का जो लोग काम मानते हैं ना, वो अच्छा ट्रांसलेशन नहीं कर पाएंगे।
नहीं कर पाएंगे।
हाँ, they should be denizen of that village, वो रहवासी होना ही चाहिए, उस गांव के बनने चाहिए, तब वो अच्छा ट्रांसलेशन आता है।
जी। बिल्कुल, वहाँ जाके रहना पड़ेगा तभी आएगा।
या, या, या।
फिल्म डायरेक्ट भी की है आपने, फिल्म डायरेक्शन में भी थे आप। रज्जो मूवी 2013 में आई थी, कंगना रनावत लीड में थी। उसके बाद फिर कुछ सोचा सिनेमा का?
नहीं, बाद में देख लूँगा। मेरी वो किताब है not gone with the wind, हाँ, वो जागतिक वर्ल्ड सिनेमा पर है, जब मौका मिले।
अच्छा। अच्छा, आपके पास तो अपना खुद का इतना है तो आप जब चाहे बना सकते हैं।
या या लेकिन अब रज्जो बनाते वक्त मुझे कई लोगों ने सहयोग नहीं किया, उसके कारण जो मेरे मन में था I could not produce on screen.
जी। अच्छा, तो अगर आपको हिस्टोरिकल कोई मूवी खुद ही बनाने का मौका मिले तो जितनी आपको शिकायत है आजकल की इन फिल्मों की, फिल्मों से जो है उनको दूर करते हुए आप एक अच्छी फिल्म बना सकते हैं।
हाँ, क्यों नहीं, बनाना पड़ेगा।
तो आपको कभी मौका मिला तो आप जाएंगे?
हाँ, कर लूँगा।
अच्छा, हिंदी साहित्य पढ़ते हैं आप?
हाँ,
हाँ, कौन से फेवरेट राइटर से आप?
प्रेमचंद मेरे फेवरेट राइटर है।
जी।
देन uh, मैंने अभी वो कितने पाकिस्तान वो शॉर्ट स्टोरी पढ़ी कमलेश वाली, बहुत अच्छी मुझे लगी।
कमलेश्वर। अच्छा।
डॉक्टर राजेंद्र बेदी की लाजवंती कथा है, वो बहुत बेहतरीन लगी।
अच्छा।
Then Maila Anchal, Phanishwarnath Renu, it is my favourite, one of the favourite movie book.
Vishwanath Renu ji.
Then Rahi Masoom Raza की आधा गांव, बहुत अच्छे साहित्य है हिंदी में।
क्या बात, राही साहब तो बहुत ही अच्छा लिखते हैं।
या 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 या।
तो आप हिंदी भी फॉलो करते हैं?
और एक मैं बताता हूँ आपको, मैं, मैं, मैं अभी पासीघाट में गया था अरुणाचल प्रदेश में, उधर मैंने जिक्र किया कि भारत के हर भाषा के जो बड़े से बड़े राइटर थे, they were professionally primary teachers.
जी जी। हम्म।
प्राइमरी टीचर्स ही इस भूमि के बहुत बड़े साहित्यकार बने हैं, ये ध्यान में रखिए।
हिंदी हिंदी साहित्य की बात कर रहे हैं।
हिंदी या अदर प्राइमरी टीचर और पेटी क्लर्क्स बड़े ज्ञानी भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने जो समाज का ज्ञान लिया, मट्टी का ज्ञान उन्होंने पकड़ा, हासिल किया, वो उन्होंने प्रेजेंट किया, इस वास्ते वो बड़े साहित्यकार
अच्छा। अच्छा। तो आपको क्या लगता है जो इलिटिस्ट है वो समाज से कटे हुए रहते हैं तो शायद वो भाव नहीं ला पाते हैं, वो चीज़ें नहीं कैच कर पाते हैं समाज से, इसी वजह से।
नहीं नहीं ला पाते, नहीं कैच पाते। या या या।
आप कैसे लेखक बने थे? आपका क्या बचपन रहा, कहाँ रहा? आपके बारे में तो हमने बात ही नहीं की।
मेरा नेरले गांव है सह्याद्री के पर्वतराजी में, वो एक वारना नाम की हिली रिवर है, उसके किनारे का चौदह सौ यानी कि फोर्टीन हंड्रेड आबादी है खाली, वो छोटा सा गांव। लेकिन गांव छोटा है, लेकिन उन्होंने मुझे मोटी दुनिया दिखाई कि बगल में जो जंगल है, दो किले हैं चालीस चालीस किलोमीटर पे, एक विशालगढ़, दूसरा पन्हालगढ़।
अच्छा।
देन गांव में उस जमाने में जो फोक आर्टिस्ट आते थे, तमाशा, देन अदर लोकल आर्टिस्ट, ये कुदरत ने ही मुझे दे दिया सब जो मैं आगे लेके गया साहित्य में। तो मेरे मिट्टी की ये देन है।
पहली बार कब लिखा था आपने कुछ जो आपको याद हो?
पहली बार जब फिफ्थ क्लास में था तब मैंने ये मैजिकल स्टोरी, जादू की कहानी लिखी थी। लेकिन मेरी पहली कहानी टेंथ क्लास में था तब मेरी पहली कहानी कायदा नाम की एक जैसे कैसे एक लड़की का घर टूट जाता है उस पर एक कहानी लिखी थी। एंड मेरी पहली बुक जब मैं एफ वाई में था, फर्स्ट फर्स्ट ईयर बी ए में, when I was seventeen year old, तब मेरी पहली किताब आई अम्बी करके, वो एक नॉवल थी।
अच्छा, छोटा नॉवल। Panipat से पहले एक नॉवेल आया था।
Panipat से पहले दो दो सौ पन्ने का नावल था, छोटा लेकिन दो सौ पन्ने का नावल था।
ओके, छोटा सा। अच्छा, वो अब इसको देख के वो छोटा ही लगता है सर।
और उसको उसको हाँ बराबर है, उसको भी नवलेखक ग्रांट
हाँ हाँ, मिली।
ग्रांट स्कीम में ग्रांट मिली थी।
अच्छा,
हाँ, फर्स्ट ईयर में जब मैं था।
फिर आप Panipat के प्रोजेक्ट की तरफ बढ़े, फिर आपने ये लिखी इतनी सुंदर किताब जिसे पूरे हिंदुस्तान ने प्यार दिया।
फिर मैं Panipat की तरफ, Panipat
हमें भी ये किताब बहुत अच्छी लगती है, मेरी पर्सनल फेवरेट है और मेरी आपको सलाह है कि आप भी ज़रूर पढ़िएगा। हिंदी, Marathi, अंग्रेज़ी तीनों भाषाओं में, इवन पंजाबी में भी है और भी किसी एक भाषा में है, गुजराती या कन्नड़ किसी एक में, कन्नड़ में भी है।
गुजरात में, में भी है, कन्नड़ में भी है।
तो इन सब भाषाओं में से जो भी भाषा आपकी आपको आती हो इसमें ये किताब ज़रूर पढ़िएगा।
Vishwas Patil सर ने लिखी है और हम सबको विश्वास है कि जो भी नया पाठक इस किताब को उठा लेगा वो रख नहीं पाएगा। तो आपको किताबें पढ़ती रहनी चाहिए। वैसे भी इन जनरल भी किताबें हमें समृद्ध करती है, किताबें हमें रिच बनाती हैं, किताबें हमारी सोच का फलक थोड़ा सा विस्तृत करती हैं। पढ़ते रहिएगा, पढ़ाते रहिएगा। हमारी एक सीरीज़ है किताब वाला, इसे देखते रहिएगा। हम आपको और भी ऐसे नगीनों से मिलवाते रहेंगे। आप The Lallantop देख रहे हैं, कैमरे के पीछे रूहानी है जो काफ़ी देर से हमारा साथ दे रहे हैं। The Lallantop पे आपको ऐसी और खबरें मिलती रहेंगी, ऐसे और सेशंस, ऐसे और वीडियोस, ऐसी और बातचीत मिलती रहेगी। आप हमारे साथ बने रहिएगा।
धन्यवाद।